हेलो एवरीवन, मैं doctor Kahani Bhanawat, department of drawing and painting, government Meera girls college Udaipur से। आज मैं आपको लाइट एंड शेड का एक फ़ोटो के माध्यम से बहुत ही अच्छा अच्छे लाइट एंड शेड के बारे में बता रही हूँ, जिसको देख के आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। वैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको लाइट एंड शेड के बारे में डिटेल में काफ़ी बता दिया था, लेकिन कुछ दिन पहले ये paper के अंदर ये फ़ोटो देखी तो मैं मैं चाहती हूँ कि मैं ये ये बात आप आपके सामने शेयर करूँ, ताकि फ़ोटो के माध्यम से जब आप देखेंगे तो उसको और अच्छे से समझ पाएंगे। ये गाय का फ़ोटो है, जिसमें आप देखिए कि इसमें इसका जो गाय का जो चेहरा है, इस चेहरे की जो परछाई है, जो छाया है, इसके पास में गिर रही है शेड। इससे पता लग जाएगा आपको कि ये एकदम डार्क शेड है। और इसी के पास जब आंख के आसपास देखेंगे तो आपको लगेगा ये मीडियम है, और इसमें जो ये ये वाला जो हिस्सा है ये एकदम लाइट है। तो तीन तरह की शेड आपको दिख रही है, लाइट, मीडियम और डार्क। इसी तरह आप इसके शरीर पे देखिए कि ये कितना सुंदर सा इफेक्ट आपको दिखाई दे रहा है। कहीं पे डार्क है, कहीं लाइट है, कहीं ये मीडियम है और कहीं पे बहुत ज़्यादा डार्क है। तो ये सब लाइट का प्रभाव है। गाय तो एक ही है, लेकिन लाइट उसके ऊपर जो गिर रही है तो कहीं इसके जहाँ पे इसके पोर्शन में कहीं उभार है, कहीं उभार नहीं है, कहीं प्लेन चीज़ है, तो उसमें उससे लाइट के माध्यम से आपको अलग अलग शेड के प्रकार आपको दिखाई दे रहे हैं। इसी के पास में एक डार्क कलर की गाय और खड़ी है, जिससे इसका लुक और बढ़ गया है। ये देखिए डार्क कलर की गाय है इसके पीछे, जबकि इसका ऊपर का बहुत थोड़ा सा पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो ये बिल्कुल वैसे वो डार्क है और शेड से और ज़्यादा डार्क दिख रही है, तो उसका गेटअप और बढ़ गया है। इसी में आप नीचे देखेंगे कि ज़मीन पे इसकी शेडो दिख रही है, परछाई दिख रही है। उस परछाई से आपको साफ पता लगेगा कि ये परछाई एकदम डार्क है। क्यों? क्योंकि लाइट यहाँ पे नहीं गिर रही है और ये गाय की शेडो है। और इसके जो पीछे वाली जो गाय है उसकी शेडो पीछे जो दीवार है उसके ऊपर आपको थोड़ी सी दिखाई देगी। तो इस इस शेडो के माध्यम से आप देख सकते हैं कि ये जो पर्सपेक्टिव है, जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, इसको हिंदी में परिप्रेक्ष्यपन कह सक कहते हैं। इस पर पर्सपेक्टिव पता लग जाएगा आपको कि ये जो आपकी लाइन है ये आपकी आधार लाइन है। इसे आप आपकी शीट की आधार लाइन समझ सकते हैं। और तो ये जो गाय है, गाय का जो पैर है उस शीट के सबसे नज़दीक है, इसलिए आपको ये वाला जो गाय का पैर है वो आपको क्लियर दिखाई दे रहा है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है।
जैसे जैसे अपन दूर चलेंगे आधार लाइन के दूर, तो देखेंगे ये वाला जो पैर आपको इसके कंपेरेटिव कंपेरेटिवली थोड़ा सा छोटा दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये हमारे आधार लाइन से दूर है, हमारे आई लेवल से दूर है। तो ये सारा आपका पर्सपेक्टिव कहलाता है। तो ये आपको इस फोटो के माध्यम से लाइट एंड शेड के बारे में आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा आ, आ गया होगा। अब मैं आपको इसी के साथ एक दूसरी और पिक्चर रख रही हूँ, जो कि एक ड्राइंग है, रेखांकन है, स्केचिंग है, जो कि आप paper थर्ड में आप बना सकते हैं। इससे देखिए आप, ये सिर्फ एक लाइन ड्राइंग है, सिर्फ रेखांकन है, लेकिन इसको देखने से आपको पता लग जाएगा कि ये दो फिगर हैं जो सबसे आगे बैठे हैं, जो हमारे सबसे नज़दीक हैं हमारे आई लेवल के, इसलिए हमको ये पूरे क्लियर दिख रहे हैं। लेकिन अब जैसे जैसे हम हमारी दृष्टि दूर दौड़ाएंगे तो दूर की जो ये जो दूर दूर वाली जो चीज़ें दिख रही हैं वो हमको अस्पष्ट और अक्लियर दिखेंगी, इसलिए क्योंकि वो दूर हैं। तो इसमें आपको पर्सपेक्टिव का बहुत ही अच्छा नमूना आपको दिखाई देगा। जैसे ये ये है, इसमें ऊपर गोल गुंबद देखिए आप, गोल गुंबद देखिए तो ये इसका, इसके जो नीचे का जो पिलर है वो आपको लगेगा कि ये पीछे की तरफ है और इधर की तरफ, और ये बीच की लाइन है। तो देखेंगे आपकी किस तरह से कौन सी चीज़ पीछे जा रही है, कौन सी लाइन से आगे जा रही है। इसके नीचे वाला ये पिलर का देखिए आप, ये देखिए ये जो खड़ा है, और इसी तरह ये जो खंबा है, तो ये सिर्फ लाइन ड्राइंग है जिससे आप पहचान पा रहे हैं कि ये खंबा है, ये बिल्डिंग्स हैं, पीछे पेड़ हैं, ये मकान है, ये पानी है, पानी के अंदर छोटी छोटी बोट है, और ये सबसे आगे की तरफ ये दो फिगर बैठे हुए हैं। ये आपको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आप जब paper थर्ड जो आपका स्केचिंग है, जिस जो स्केचिंग फाइल के अंदर जब आप स्केचेस बनाते हैं तो आप इस तरह के स्केचेस आप बना सकते हैं जो कि आप अपने घरों की छत पे है या बाहर है या फिर कोई भी paper है, मैगजीन्स हैं, तो कोई भी आपको ड्राइंग्स अच्छी लगे तो उसको देख के आप उस स्केच फाइल में ड्रॉ कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप ड्रॉ करेंगे उतना ही आपका हाथ साफ होगा, आपकी स्केचिंग में सुधार आएगा और आपको पास का, दूर का, बड़ा छोटा ये चीज़ें सारी अच्छे से समझ में आएगी। इसलिए दो एग्जाम्पल आपके सामने ये रखे हैं। धन्यवाद।